हम फौजी इस देश की धड़कन हैं।
ये रास्ते ले ही जाएंगे मंजिल तक, तो हौसला रख मेरे दोस्त। कभी सुना है कि अंधेरे ने सुबह ना होने दी हो। मेरे दोस्त, जोश, जुनून और आर्मी में जाने की तड़प होनी चाहिए कामयाबी के लिए। सोच तो हर कोई लेता है फौजी बनने की। सरजमी है हिंदुस्तान के सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार। भारतीय सेना की तैयारी करने वाले तमाम युवाओं को मेरा जय हिंद, जय भारत। अगर आपका भी सपना है तो बेझिझक आप सेशन को देखिए, आपका सपना मेरे दोस्त इस बार जरूर पूरा होगा। और आप सभी को मैं यह भी अवगत करा दूं मेरे दोस्त, आपका एग्जाम ये 28 जून को होगा। पूरा सेशन के अंत में दोस्तों हम आपको जेडी टेक्निकल के प्रवेश पत्र दिखाएंगे जिन पर डेट 28 जून की लिखी है। तो आप सेशन को शुरू से अंत तक देखते रहिए, हम आपको विद प्रूफ के साथ दिखाएंगे। और इस सेशन के अंदर दोस्तों हम आपको आर्मी एग्जाम के लिए सामान्य ज्ञान व सामान्य विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करवाएंगे। हिंदी एंड English दोस्तों दोनों लैंग्वेज में होंगे, ये थोड़े हाथ से लिखे हुए हैं लेकिन अच्छे तरीके से आपको ये दिखाई देंगे। इसके अंदर दोस्तों 30 क्वेश्चन हमने इंक्लूड किया है जो कि आर्मी एग्जाम में पूछे जाने की 100% संभावना है। इसमें से आपको दोस्तों 26 प्लस अगर आप इसमें राइट करते हो तो आप आर्मी एग्जाम में मेरे दोस्त आराम से 30 में से 27-28 क्वेश्चन राइट करके आओगे। प्लस इस 30 क्वेश्चन के बाद में दोस्तों हम आपके एग्जाम के अंदर भारतीय रेल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बनते हैं, उनके बारे में भी मेरे दोस्त डिस्कस करेंगे। पेन और कॉपी साथ में लेकर बैठना, जो क्वेश्चन आपको नहीं आता उसे नोट करना है मेरे दोस्त। क्वेश्चन बहुत ही अच्छे शानदार होंगे। जिस दोस्त ने अभी तक लाइक नहीं किया है सेशन को आप सबसे पहले लाइक कीजिए और उसके बाद बहुत ही अच्छी और शानदार मेरे दोस्त आप क्लास का आनंद लीजिए। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए दोस्तों हम फाइनली अपने सेशन की तरफ बढ़ते हैं। एक बार पुनः सभी नौजवानों को मेरा जय हिंद। तो दोस्तों हम फाइनली बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है, ये थोड़े मेरे दोस्त हाथ से लिखे हुए हैं, आपको समझ में आ जाएगा क्योंकि थोड़ा समय का अभाव था और हम जो इससे पहला जो बेंच था उसमें दोस्तों हस्तलिखित ही पढ़ाते थे और बहुत से लड़कों का दोस्तों उसमें सिलेक्शन हुआ था क्योंकि हम हाथ से पढ़ाते हैं तो मेरे दोस्त इसमें हम बहुत ही अच्छे क्वेश्चन इंक्लूड कर पाते हैं। टाइप हम और किसी से करवाते हैं, अगर हाथ से लिखते हैं तो हम स्वयं आपका दोस्त बिजू भाई लिखता है जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हिंदी और English दोनों लैंग्वेज में है, लेकिन मेरे दोस्त ऑप्शंस आपको नहीं मिलेंगे, इतना टाइम नहीं है। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन, डायरेक्ट आंसर और उसके बाद में आपके एग्जाम में जो रेल से संबंधित क्वेश्चन बनते हैं उन सभी के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। इसलिए हेडफोन है ये आप अपने कान के अंदर लगाइए, वॉल्यूम को तेज कीजिए और आराम से मेरे दोस्त इनको सुनते जाइए, एक से बढ़कर एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। Speaker of Lok Sabha is elected by the. तो दोस्तों लोकसभा का जो चुनाव है ये प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर के द्वारा दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। ये बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, पीलिया की बीमारी किस अंग को नुकसान करती है? Disease of jaundice affects to organ of the body. तो दोस्तों पीलिया है ये दोस्तों यकृत लीवर को प्रभावित करती है, ये आपको ध्यान रखना है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, ध्वनि की गुणवत्ता किस पर निर्भर करती है? Quality of sound depends upon, ये दोस्तों फ्रीक्वेंसी आवृत्ति पे दोस्तों निर्भर करती है ध्वनि की गुणवत्ता। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, लोथल किस युग का ऐतिहासिक स्थान है? Lothal is a historical site of which age. तो दोस्तों लोथल है ये इंडस वैली एज, सिंधु घाटी युग का दोस्तों ऐतिहासिक स्थल है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? When is the international women days observed. तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है ये दोस्तों 8 मार्च को मनाया जाता है। आपके 28 June Army Exam के लिए दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जीएसटी का पूरा नाम क्या है? What is the full name of GST? तो दोस्तों इसका फुल नेम है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, रुस्तम वन तथा रुस्तम टू से अभिप्राय है। What is Rustom one and two? यह एक दोस्तों मानव रहित युद्ध वायुयान है, यह आपको दोस्तों ध्यान रखना है। ऐसे एक दो क्वेश्चन मेरे दोस्त आपके एग्जाम में आपको एडे टेडे अगर मिलेंगे देखने को, और अगर वो आप सही कर देते हो तभी मेरे दोस्त आपका नंबर मेरिट सूची में बहुत ही ऊपर जाएगा। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, पद्मिनी राउत का संबंध किस खेल से है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों पद्मिनी राउत का संबंध है ये चेस शतरंज से संबंधित है, और आपके एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन बनता है ग्रैंड मास्टर का संबंध किस खेल से है, तो दोस्तों ग्रैंड मास्टर का संबंध है ये मेरे दोस्त शतरंज से है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सेल से आप क्या समझते हैं? What do you understand by SAIL? Steel authority of India. Full form का मेरे दोस्त कभी कभार आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन दो नंबर का देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित है? पंकज आडवाणी किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये है स्नूकर, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों स्नूकर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है?
ये आपको बताना है। When is national milk day observed? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, मनुष्य के हृदय में खाने होते हैं, ह्यूमन हार्ट्स हैज चैम्बर्स। तो दोस्तों ये होते हैं चार कोष्टक होते हैं मनुष्य के हृदय में। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, लाइट ईयर की इकाई है, light year is a unit of, light year अर्थात प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो यह दोस्तों दूरी, डिस्टेंस, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, आजाद भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, ध्यान रखना। आजाद भारत के प्रथम वित्त मंत्री आर के शानमुखम चेट्टी थे। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, ऐसा कौन सा मुगल शासक था, ऐसा कौन सा मुगल शासक था जिसने पिता को कारावास दिया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। Which Mughal ruler did awarded jail to his father? अपने ही पिता को दोस्तों जेल में भेज दिया था, तो ये था दोस्तों औरंगजेब। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, विटामिन डी की कमी से होता है, ये आपको बताना है। तो दोस्तों विटामिन डी की कमी से है ये दोस्तों हड्डी रोग होता है, ठीक है। एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए आपको हड्डी रोग दिया जाता है, अर्थात रिकेट्स, क्योंकि रिकेट्स आप सभी को पता है, लेकिन हिंदी में दोस्तों रिकेट्स को हड्डी रोग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोफिल इज फाउंड इन. तो दोस्तों क्लोरोफिल होता है ये प्लांट्स में, पौधों में दोस्तों पाया जाता है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रतिरोध की इकाई है, ये आपको बताना है। प्रतिरोध किसकी इकाई है? ये दोस्तों ओम की इकाई है प्रतिरोध। बहुत अच्छा, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, पृथ्वी की परिधि सबसे ज्यादा है। तो दोस्तों पृथ्वी की परिधि है ये दोस्तों इक्वाडोर भूमध्य रेखा पर दोस्तों सबसे ज्यादा है। आप लाइव चैट के अंदर मेरे दोस्त बातें कम कीजिए, अब सेशन की तरफ ध्यान दीजिए, ठीक है। बातें आपको एग्जाम के बाद हम करवा देंगे, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, सूर्य की पराबैंगनी किरणों से हमें कौन बचाता है? तो दोस्तों सूर्य की पराबैंगनी किरणों से हमें ओजोन बचाती है। ओजोन का आपके एग्जाम में डायरेक्ट आता है, सूत्र होता है मेरे दोस्त ओ थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, ग्रीन हाउस प्रभाव का मुख्य कारण है। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखना। ग्रीन हाउस का मुख्य प्रभाव है मेरे दोस्त कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, अणु के गर्भ में मौजूद धनात्मक आवेश कण होता है। बहुत ही ये दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये होता है दोस्तों प्रोटॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन रेडियो एक्टिव पदार्थ है? Which among the following is a radioactive material? तो दोस्तों ये है यूरेनियम, ध्यान रखना, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, निम्न में से कौन नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में बदल देता है? तो दोस्तों ये बदलता है अम्ल एसिड, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भाई। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, हेमोग्लोबिन किस में पाया जाता है? दोस्तों हेमोग्लोबिन है ये दोस्तों खून, ब्लड के अंदर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, चमगादड़ चमगादड़ अंधेरे में उड़ने में सक्षम है क्योंकि उसके पंख उत्पन्न करते हैं। तो इसके जो पंख होते हैं ये अल्ट्रासोनिक तरंगों को उत्पन्न करते हैं मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, सल्फ्यूरिक एसिड अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र है, chemical formula of sulphuric acid is. तो इसका जो फार्मूला है यह है मेरे दोस्त H two S O four. बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, किससे बिजली को मापा जाता है? Electric current is measured by. तो दोस्तों ये एमीटर से मापी जाती है बिजली। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है मेरे दोस्त, पागल कुत्ते के काटने से बीमारी होती है। तो दोस्तों पागल कुत्ते के काटने से है ये दोस्तों रेबीज बीमारी होती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन अच्छा चालक नहीं है? Which of the following is not a good conductor? जस्ता, चांदी, सोना, अभ्रक। ऑप्शंस आपके सामने है मेरे दोस्त, अब आप इसका आंसर दीजिए, ठीक है। अपने इतनी देर आपने खूब बातें की, इसका आंसर दीजिए मेरे दोस्त। अच्छा चालक नहीं है आपको बताना है, क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ना। नॉट ए गुड कंडक्टर, चालक अच्छा नहीं है ये बताना है। अभ्रक इसका राइट होगा। जो दोस्त ऑप्शन डी बता रहा है वो बिल्कुल सही बता रहा है। अब मेरे दोस्त आप इसमें बताइए कितने क्वेश्चन है ये आप इसमें राइट करते हो। अगर मेरे दोस्त इसमें आप तीस में से अगर ट्वेंटी फाइव प्लस भी करते हो ना, तो वाकई में आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है और इसी अकॉर्डिंग आपकी एग्जाम में मेरे दोस्त क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे। अब देखिए हम दोस्तों आपको करवाते हैं भारतीय रेल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन दो आपके एग्जाम के अंदर दोस्तों बनते हैं। ध्यान रखना, भारतीय रेल से आपके एग्जाम में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, तो इनको आप अच्छे तरीके से देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम में डायरेक्ट आता है, भारत के रेल की शुरुआत कब और कहां से कहां तक हुई? तो 16 अप्रैल अठारह को हुई थी और रेल दिवस भी 16 अप्रैल को मनाया जाता है। चौंतीस किलोमीटर दोस्तों ये चली थी, मुंबई से ये दोस्तों थाने तक चली थी, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी पूरा सेशन देखने के बाद आपको हम बता देंगे विद प्रूफ के साथ कि आपका एग्जाम 28 को होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय रेल का जनक या पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों लॉर्ड डलहौजी को भारतीय रेल का जनक या पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, पहली विद्युत संचालित रेल कब चली थी? ये दोस्तों उन्नीस सौ में चली थी, लेकिन ये कहाँ चली थी ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। पूरा सेशन देखने के बाद ये आपके होमवर्क के लिए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, पहली मेट्रो रेल कब चली? दोस्तों पहली मेट्रो रेल है ये दोस्तों कलकत्ता में 1975 में चली थी, आप इसे भूमिगत रेल कह सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो ये है दोस्तों गोरखपुर यूपी। आपको हेड राइटिंग तो मेरे दोस्त समझ में आ रही है या नहीं, बताइए एक बार सभी दोस्त। समझ में आ रही है तो एक बार प्यार से दिल से आप सेशन को लाइक कीजिए। जितने भी नौजवान जो सुन रहे हैं एक बार आप सेशन को मेरे दोस्त लाइक कीजिए, ताकि हम आपको इसी जोश जुनून एनर्जी के साथ पढ़ाएं, ताकि आपकी सफलता में कोई दिक्कत ना हो। और आप सभी को हम अवगत करा दें मेरे दोस्त, आपके लिए जो 28 जून को जिन दोस्तों का एग्जाम है उनका मैटर बनना स्टार्ट हो गया है, टेंशन मत लीजिए। आपको हम एग्जाम के ठीक 10 दिन पहले ऐसा मैटर दे देंगे, वो पढ़ के आप एग्जाम देने चले जाना, किसी गाइड को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब तक आप इसी जोश और जुनून के साथ अपनी पढ़ाई को मेरे दोस्त कंटिन्यू रखिए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो यह है दोस्तों गोरखपुर यूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? तो यह है दोस्तों मथुरा यूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? विश्व का है दोस्तों शिकागो यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्ती, भारत की पहली रेल बस सेवा कहां से कहां तक चली? तो ये दोस्तों मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी तक चली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कुल रेलवे जोन वर्तमान में कितने हैं? तो अठारह है, पहले सत्रह थे, ठीक है। अठारहवां अगर आपको रेलवे जोन पूछे मेरे दोस्त तो ये दक्षिण तटीय रेलवे जोन है जिसका मुख्यालय है विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा रेलवे जोन कौन सा है? यह है उत्तरी रेलवे जोन जिसका मुख्यालय दोस्तों दिल्ली में है और छोटा रेलवे जोन है दोस्तों कलकत्ता मेट्रो। नेक्स्ट है, सर्वाधिक रेल जोन वाला राज्य कौन सा है? तो यह है दोस्तों उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है दोस्तों, सर्वाधिक रेल घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो यह है मेरे दोस्त पंजाब, ठीक है। अब हम पहले मेरे दोस्त आपको एडमिट कार्ड दिखाते हैं, आप उसे देखिए और फिर निश्चिंत होकर आप अपने एग्जाम की बहुत ही अच्छी शानदार तैयारी कीजिए। आपने अभी तक अगर अपने ए आर ओ में अगर कांटेक्ट नहीं किया है तो मेरे दोस्त जल्दी कीजिए, आपका एग्जाम 28 जून को होने के बहुत ही ज़्यादा चांस है। एक बार इनको एडमिट कार्ड दिखाइए भाई, आपको दिखाई दे रहे होंगे मेरे दोस्त, आप इन पे डेट लगी है उसको देख सकते हो, 28 जून की दे रखी है टेक्निकल और जीडी दोनों में भाई, ठीक है। ट्रेडमैन का भी इनके साथ ही है, ठीक है ना। तो निश्चिंत होकर आप तैयारी में लग जाए मेरे दोस्त, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आज की क्लास आप सभी दोस्तों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो आप प्यार से दिल से इसको लाइक कीजिए और अपने तमाम अजीज मित्रों के साथ आप इसको शेयर कीजिए, क्योंकि आपको ये अधिकार है मेरे दोस्त। आपने फिजिकल किया है, मेडिकल किया है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा अनुभव है आर्मी का, तो आप उनको मोटिवेट कीजिए भारतीय सेना के प्रति। तो दोस्तों मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट सेशन के साथ। आप सभी इसी जोश और जुनून के साथ पढ़ते रहे मेरे दोस्त। किसी ने लिखा है ना मेरे दोस्त कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, थक हार के यूं ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। तो ओके दोस्तों, मिलते हैं आप सभी को वापस नेक्स्ट सेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। खुश रहिए, मस्त रहिए।